राजस्थान के उदयपुर में kanhaiyalal की निर्मम हत्या के बाद देश स्तब्ध है। इस जघन्य हत्याकांड के मुख्य आरोपी रियाज और गौस मोहम्मद पुलिस की गिरफ्त में हैं और अब इनकी कुंडली खुलकर सामने आ रही है। दरअसल हत्याकांड का आरोपी रियाज पहले भी इस तरह की हरकत कर चुका है। बताया जा रहा है कि रियाज ने करीब एक साल पहले भी उदयपुर में माहौल खराब करने की कोशिश की थी। उसने पुलिस के खिलाफ लोगों को भड़काया था और एक एएसआई का पुतला भी फूका था। इन हत्यारों ने उदयपुर और भीलवाड़ा के साथ-साथ आसपास के कई इलाकों में दंगाइयों का नेटवर्क भी तैयार कर लिया था। इनमें से रियाज ने करीब एक साल पहले उदयपुर शहर में लोगों को उकसाने की कोशिश की थी। मामला दरअसल ये था कि उस समय वहां पर कुछ लोगों में मामूली कहासुनी हो गई थी। पुलिस जब मामले को शांत कराने के लिए पहुंची थी तो रियाज एएसआई से उलझ गया था। एएसआई ने जब रियाज को पकड़ने की कोशिश की तो उसकी दाढ़ी पर हाथ लग गया था, जिसके बाद उसने मौके पर काफी लोगों को जमा करके प्रदर्शन भी किया था। रियाज भीलवाड़ा के आसिंद का रहने वाला है और 20 साल पहले ही अपना घर छोड़ चुका है। इस घटना के बाद रियाज के आसिंद वाले घर के पास पुलिस फोर्स को तैनात किया गया है। उसके भाई अब्दुल अयूब लोहार ने बताया कि रियाज 10वें नंबर का भाई है और बहन की मौत के बाद वो 2001 में उदयपुर चला गया था, जिसके बाद वो वहीं पर रहने लगा था। उसके बाद की ज्यादा जानकारी उन्हें नहीं है। अब्दुल ने कहा कि पिछले 20 से 22 सालों से रियाज और उनका कोई भी कनेक्शन नहीं है और उन्हें हत्याकांड की जानकारी रात को ही पता चली। रियाज के भाई अब्दुल ने कहा कि उसने गलत काम किया है और उसे कानून ही सजा देगा। धर्म के नाम पर इस तरह से करना गलत है। वहीं इस हत्याकांड में शामिल दूसरा आरोपी गौस मोहम्मद उदयपुर का रहने वाला है और वेल्डिंग और प्रॉपर्टी का काम देखता है। वो हर काम में रियाज के साथ रहता था। वहीं इस हत्याकांड के सिलसिले में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी एनआईए ने 8 से 10 मोबाइल नंबर्स ट्रेस किए हैं। इनकी लोकेशन पड़ोसी देश पाकिस्तान से लेकर भारत में भी आ रही है। इन्हीं नंबर्स पर रियाज और गौस की लगातार बातचीत भी हो रही थी। इस चौंकाने वाले इनपुट ने खुफिया तंत्र को भी सकते में ला दिया है। वहीं प्रदेश के गृह राज्य मंत्री राजेंद्र सिंह यादव ने भी इस मामले को लेकर खुलासा किया है कि दोनों पाकिस्तान और अरब देशों के लोगों से कांटेक्ट में थे। इनके मोबाइल में पाकिस्तान और अरब देशों के नंबर्स मिले हैं। रियाज और गौस की पाकिस्तान के नंबरों पर खूब बातचीत होती थी। उन्होंने तो इनके कराची में ट्रेनिंग होने का भी दावा किया है। एनआईए की जांच में गौस और रियाज के पाकिस्तानी कनेक्शन के पुख्ता सबूत मिले हैं। इन दोनों ने कराची से लौटने के बाद उदयपुर में युवाओं को भड़काना शुरू कर दिया था। उनके मन में नफरत की आग को भड़का रहे थे।
जानकारी ये भी सामने आई है कि दोनों के दावत इस्लाम नाम के एक पाकिस्तानी संगठन से संबंध है। ये भी आशंका जताई जा रही है कि कन्हैयालाल का मर्डर पूरी तरह से सुनियोजित था। दोनों हत्यारों की मंशा दहशत फैलाने की थी। कराची से लौटने के बाद रियाज और गौस ने व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाए थे। ग्रुप के जरिए ही रियाज भड़काऊ वीडियोस भेजकर युवाओं का ब्रेन वॉश कर रहा था।